दर्शे को सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की आज दिनांग है आट जून सन दो जार तेईस विक्रम समवत दो जार सी चल रहा है आश्याड मास है कृष्णुपक्ष है ग्रिश्मृतू है तिथी आज की पंचमी है और आज का वार है गुरवार आज के पंचाटर की बात करें तो श्रवण नख्षत्र साम 6 बच के उनसर मिनट तक रहेगा आगे धनिश्पा नक्षटर है योग एंद्र है शाम 6 बच के बच एठावन मिनट तक आगे वेध्रत की योग है तो योकी समय दर्शकों सुबह 5 बच के 22 मिनट का था और सुर्यास्त का समय शाम साथ बच के 17 मिनट का है आज का राहुकाल दौपेर डेड़ से तीन वज़े के बीच रहेगा इसे पूरी तरीके से टाल दीजेगा क्योंकि इसमें कोई शुपकारे नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे इसमें नहीं निकलना चाहिए अब विजित मुरत आज 11 बच के 52 मिनट से दौपेर 12 बच के 47 मिनट के बीच है दिन में चार बार दु काथ सदुपयोग कर सके आजका दिशाष्यू वह दर्श को दक्षिन दिशा में तो पहले कोशिष तो यह करें कि दक्षिन दिशा की यात्रा लनिकिन अगर जाना बहुत जरूरी हो अनिवार हो तो चोटा सा एक परिहार करके निकले बहुत सरल है डक्षिन की और मुuk की ज शुरक्षित और कारे सिद्धी वाली हो जाती है और दिशाशूल आपको बिल्कुल भी परिशान नहीं करता है आज का शुब समय दर्शे को यानि आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबे 10 बच के 35 मिनट से दौपे डीड़ बजे तक और फिर शाम को 5 बच के 35 मिनट से रातरी 9 बच के 35 मिनट तक यह दोनों काल खंट बाकी पूरे दिन की अपिक्षा ज्यादा शुब योग का रख है तो अच्छे एफर्स करें तो इन समय का ध्यान रखते हुए करें ताकि अपने को ज्यादा चांजस मिले सफलता प्राप्त करने के आज की चंद केर होगा स्टेबल व्रश राशी वालों को अध्यात्मिक अभिरूची अधिक रहेगी यात्रा के विचार भी आ सकते हैं मितुन राशी वालों के लिए सावधानी बनाए रखने का दिन है वहां नित्यादी ठीक से चलाएं करक राशी वाले अपने वहवाईक जीवन में क भीरिये बनाए रखें और सिंग राशी वालों को शत्रू बाधा परिशान कर सकती है हालाकि आपका बिगड़ेगा कुछ भी नहीं कर राशी वाले चात्र चात्राओं को भाविश्य को लेकर अच्छी गाइडेंस मिलेगी आज इसका लाब उठाएं तुला राशी वालों को हरदे सब्मंदित समश्य और भावनात्मक पीड़ा हो सकती है व्रश्चिक राशी वालों के पराक्रम में प्रद्धी होगी प्रभाव में व्रद्धी होगी धनु राशी वाले ध्यान रखें कि आज कोई ऐसी बात आपके मूह से ना निकल जाए जो सामाजिक प्रतिश साय में हैं आज व्यापार में सावधानी बनाए रखें और मीन राशी वाले किसी थोस व्यापार के बारे में करेंगे प्लानिंग अब करतें आज के दिन की ज्यान चर्चा जो आपकी हमारी अंत्य द्रश्टी प्रग्या को जागरत करेगी फिर आगे समझेंगे उन विश समझ सकते हैं समझ्याओं से मुक्त हो सकते हैं और जीवन को सुगम मना सकते हैं वह कुछ इस प्रकार है ध्यान से समझिएगा कि चिंतया जायते दुखम नान्यते हेती निश्चई तया हीने शुखी शांत सरवत्र गलित स्प्रह हैं छोटी सी बात है लेकिन अर्थ तरशकोँ घटना का घटित होना ये हमारे वश्च में नहीं है जो घटना घटित होगी वो होके रहेगी लेकिन उसकी पृतिक्रिया यानि पूरा नियंत्रण प्रमात्माने दिया हुआ है यह हमारे विवेक पर है कि चिंता करें या नहीं करें चिंता से दुख उत्पन होता है बुद्धिनाश होता है बंधन में बन जाता है मनुष्य इसलिए चिंता का त्याग करें और चिंतन शुरू करें विवेक बुद्धी का सार निकालें यह आज की ज्ञान चर्चा का सार है अब बात करते हैं उन विश्ष चुपायों की जो आपकी सारी समश्याओं के सरल समाधान आपको देंगे जिने करके असफलता को अडचनों को अपने जीवन में बहुत पीछे छोड़ते वे आप सफलता और सम्रद्धी की और दड़ता से अग्रसर होंगे सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जनम दिन है तो जिन जिन लोग का जनम दिन है आप सब लोग आज दौपेर एक बच के 35 मिनट से दो बच के 15 मिनट के बीच में इस समय का ध्यान रखिएगा एक 35 से दो पंद्रा की बीच में भगवान शिव जी पर केसर और चन्नन के तरसे अभिशेक करें शिव पंचाक्षरी स्तोत्र के ग्यारे पाटमा मंदिर में बैठके करें फिर शाम को किसी गोशाला में या सादू संतों के आश्रम में भोजन सामगरी आप वित्रित करें य सुबह साथ बच के पंद्रा मिनट या फिर सुबह नौबच के 15 मिनट पर किसर मिले कच्छे दूद्थ से भगवान शिव जी का अभिशेक करें और भगवान शिव जी को गुरु के रूप में प्रणाम करें और फिर मंदिर में बैठ कर इस विश्विष्ट मंत्र की तीन माला का जाप करें मंत्र ध्यान से समझेगा मंत्र इस प्रकार है ओम नमो भगवते दक्षणा मूर्ते महियम मेधाम प्रग्याम प्रयच्च स्वाहा फिर जब आप घर आएं तो एक कोरी रोटी ले जिस पर घी तेल कुछ न लगाओ उस पर शहद लगाएं और फिर गौ माता को आप जाके ये रोटी खिला के आएं इस प्रकार से कर आप उपाय करते हैं तो आपके सफलता के आसार बढ़ जाएंगे और आपकी एजुकेशन मे पढ़ाई लिखाई में या जिस परिक्षा की आप कोशिश कर रहे हैं उसमें आपके सफलता के चांस बढ़ जाएंगे अब बात करते हैं रोग निवारण के उपायों पर दर्शे को वैसे तो उत्तम उपाय यह है कि आप उचित आहार करें उचित विहार करें यापनी दे कित साथ चल रही है उसको बड़ा बल मिलता है जैसे कि कोई भी आश्यदी लें तो पहले उसे इस विश्ष्ष्ट मंत्र द्वारा ग्यारा माला जापकर अभी मंत्रित करके रख लें बहुती तिवरता से बहुती शुबता से वाश्यदी आप पर असर करती है इसमें कोई संदे नहीं मंत्र इस्प्रकार है ध्यान से समझेगा ओम्रीम सर्वते सर्वते श्रीम क्लीम सर्वाशदी प्राण दायनी नरित्य नमोनमे स्वाहा मंत्र फिर से समझे ओम्रीम सर्वते सर्वते श्रीम क्लीम सर्वाशदी प्राण दायनी नरित्य नमोनमे स्वाहा ऐसे ही क उसके परिवार का कोई सदश्य इस विश्ष्ट मंत्र की उपासना को निश्चित रूप से करें विधान समझेगा विधान इस प्रकार है कि या तो रोगी स्वेम 21 दिन तक पांच माला का जाब कर ले या परिजन में से कोई इस प्रकार से जाब करें और 22 दिन गंगा जल को अभी मंत्रित का रोगी को वो जल नित्य पिलाना शुरू कर दे मंत्र ध्यान से समझेगा बहुत विशेश मंत्र है मंत्र है ओम अम्रत अम्रतोद भवे अम्रत वर्षणी अम्रतम श्रावे श्रावे इसी प्रकार से आप महा मृत्यूंजे या लगु मृत्यूंजे के उचित संख्या में जाप अगर करवाते हैं अनुस्टान करवाते हैं तो रोगों से बस सकते हैं यहां तक कि अकाल मृत्यू के योग भी अगर आ गए उनको भी टाला जा सकता है लेकिन इसके लिए एक छोटी सी बात जो लगवग ये अनुस्टान करने वाले 90% विद्वान जन्वी नहीं समझते हैं वो ध्यान से समझे किसी भी पुरुष देवता के साथ उसकी शक्ती का जाब बहुत ही आवश्यक है तभी कार्य सिद्धी पूरी होती है अनुस्टान का फल मिलता है इसलिए महा मृत्यूंजे के साथ साथ वो विसस्ट उपाए जो आपकी मनोकामना पूरी करेंगे आपको रोगमुक्त करेंगे स्वास्त प्रदान करेंगे अब बात करते हैं आपके सवालों की आपके सवालों में आज हमारे पार जनम पत्रिक आई है हमारे दर्शक राकेश यादव जी की अलवर से 25 मार्च 1986 का जनम में सुबह साथ बच के 17 मिनट अलवर प्रशन है विदेश जाकर सैटल होने के योग बताईए रहे राकेश जी आपके लगनेश दशमेश यानि की आपका शेडिर का मालिक आपके करम का मालिक एक ही ग्रह है ब्रस्पती और ये बारवे भाव यानि की बहुत दूर जाकर काम करेंगे और आपका भाग्योदे भी विदेश में होगा अब इस बात को सक्ते कर रहे हैं बारवे भाव के स्वामी शनी आपके भाग्ये बाव में बैठ कर आपके विदेश सैटल होने का योग अप्रेल से जुलाई सन 2025 के मद्दे बनेगा उसका पूर्स में भावश्य है देखे सुदानशु जी आपका मंगा लस्त शनी भी विशेश प्रवल नहीं है और तरतियेश अच्छे स्तती में नहीं है तो खेल कूद में आपका करियर बंतावन नहीं दिखाई दे रहा है अच्छा ये रहेगा कि आप किसी टेक्निकल काम में या आईटी के छेत्र में या डिजिटल मार्केटिंग में वीडियो एडिटिंग में कंटेंट राइटिंग जिसे छेत्र में अपने भवश्य को समारिए उत्तम फल प्राप्ति के लिए आप एक मोती अवश्य पहनिए और नीम पीपल बर्गत के पौदे शनिवार के दिन किसी मंदर के पास लगा दीजे आपका अच्छा समय सितंबर 2026 से शुरू हो जाएगा पूरा पूरा उसका लाब उठाईए तो दर्शे को ये था आज का पंचांग आज के विसुष टुपाय और ग्यान चर्चा मैं पंडे चंदर शेकर शर्मा ये आशा करता हूं कि बता दर्श जीवन में परिवर्थित करेंगे कारिक्रम में बने रहने के लिए बहुत-बहुत साधुवाद भगवति आप सब का कल्यान करें जय आदिशक्ति नमस्कार मैं हूँ दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं Newz 18 के हमारे इस खास कारिक्रम भाग्यम में और भाग्यम के भी इस सेग्मेंट में जहां पर आप और हम हर रोज टार्ट कार्ण के जरी जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और हम ऐसा क्या करें और किन बातों को करने से बचे जिससे आज के दिन को हम और भी खुबसूरत और बहतरीन बना सकते हैं और इसके लिए दोस्तों हम Numerology के हिसाब से एक से लेकर 9 मूलांग तक की रीडिंग करते हैं और कौन सी रीडिंग आपके लिए होगी कौन सा मूलांग है आपका उसके लिए अगर आपने हमारे प्रोग्राम को रिसेंट जॉइन किया है तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट अफ बर्थ है 27 यानि 27 तो 2 और 7 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ाता है नमबर 9 तो नमबर 9 होगा आपका मूलांग और आज की तारिक है 8 जून 2023 और आज की जो तारिक है उनके स्वामी है शनी और शनी न्याय प्रिये देव हैं बहुत सारे लोग शनी से डरते हैं शनी का क्या इंपेक्ट पढ़ने वाला है एक से लेकर नमूलांग के जातकों पर आईए हम जानते हैं लेकिन जब हम प्लानेट शनी की बात करी रहे हैं तो कुछ चीजों को मैं क्लियर करना चाहूंगी कि हमें शनी से कभी डरने की आवशक्ता नहीं है क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि शनी तो सबसे बहतरीन प्लानेट है सबसे अच्छे प्लानेट है क्यों? क्योंकि शनी आपको क्या करते हैं? फल प्रदाता है यानि कि रिजल्ट देते हैं अब result किन चीजों का, result है कर्मा का, जो भी हमने कर्म किया है, उसका result हमें प्राप्त होना ही होना है, बस एक चीज होती है जब शनी चल रहे होते हैं, चाहे साड़े साती में, या फिर ढईया, या पनौती, उस वक्त एक ही चीज़ होती है वो यह है कि चीज़ों में डिले हो जाता है चीज़े थोड़ी देरी से प्राप्त होती है लेकिन मिलती अवश्य है ये गैरंटी है कि मिलती अवश्य है समय लगता है लेकिन मिलता अवश्य है अब मिलेगा क्या जो हमारे कर्म होंगे जाने अ चरजल देते हैं अगर हमने अच्छा काम किया है मन से वचन से और अपने कर्म से किसी को भी दुख ना पहुंचाएं ऐसा प्रयास करें कि किसी भी जीव को किसी भी प्राणी को हमें हर्ट नहीं करना है इस बात की हमें कोशिश करनी चाहिए दूसरा हमें हनुमान जी की उपासना करनी चाहिए हनुमान जी की उपासना करने से कहा जाता है कि दुश्प्रभाव जू हैं वो कम हो जाते हैं तीसरा दशरत कृत शनी स्त्रोत्र का हम पाठ कर सकते हैं यह शनी देव का जो मंत्र है हम उसकी जाप भी उसकी पासना भी कर सकते हैं साथी साथ कहा जाता है कि काली वस्तुओं का दान करने से भी शनी जो है वो प्रसन होते हैं काली वस्तुमें जिसमें काला तिल, उड़द, छाता, जूते, काले रंके इस तरह की कुछ चीजों का आप दान कर सकते हैं साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि अगर आप शनिवार के दिन सर्सों के तेल का उसमें प्रतिविम्ब अपना देख कर और उसके बाद उसे आप दान करने जाते हैं तो इसे भी अच्छा माना जाता है देखी हम अपने कर्मा से तो नहीं भाग सकते क्योंकि जो हम करके आएं हैं जो हम कर रहे हैं प्रतिवल तो उसका हमें प्राप्त होना ही है या होता ही है लेकिन जो आज की चीज़े हैं हम उसे सुधार के अपने आने वाले कल को सुधार सकते हैं तो हम कोशिश करें कि हमेशा अच्छे कर्मा करें मन से वचं से और कर्म से आये दोस्तों बिना देर के अपने कारिकरम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलंक 1 के लिए आज हमें परमात्मा क्या guidance दे रहे हैं कि आज मूलांग एक का दिन कैसा गुजरने वाला है और मूलांग केक के जातकों को क्या करना चाहिए और किन बातों को करने से बचना चाहिए आज 8 जून 2023 के लिए और हमसे कहा जा रहा है 100 रों का काड़ है आपका लखी नंबर है नंबर 9 और आपको कहा जा रहा है किसी प्रकार की आज थोड़ा सा आप दुखी रह सकते हैं कोई ऐसा दुखद समाचार प्राप्त हो सकता है या फिर आपकी एक्सपेक्टेशन के मुताबिक आपके मुताबिक कारे में किसी प्रकार का व्यवधान आ स सकता है किसी प्रकार से आपका दिल जो है वो दुख सकता है तो कुल मिला के आज का दिन आप थोड़ा सा भावनात्मक रूप से मांसिक रूप से जो है वो दुख महसूस करेंगे लेकिन कहीं ना कहीं इसके पीछे भी सकारात्मक कारण है देखिए सूरे का अंक है और शनी का अंक है तारिक शनी की है तो सूर्य और शनी पिता पुतरतों हैं लेकिन कहीं ना कहीं जो सबसे कहा जाता है कि वो शत्रू राशी भी है तो आज के दिन आपको थोड़ा सा कारे में बाधा आ सकती है किसी प्रकार की परिशानी हो सकती है लेकिन आज आपको क्या करना है आज के शुबहूं आए जानते हैं मूलांक 2 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 8 जून 2023 के लिए और मूलांक 2 के लिए हमसे कहा जा रहा है थंडर बोल्ट का काड है आज के दिन कुछ बड़ा आपके साथ हो सकता है कुछ अचानक से एक घटना घटित हो सकती है ज जतनी मैनत करी थी सब बेकार हो गए लेकिन कहीं न कहीं जो भी कुछ होगा उससे आपका जो इनर पीस है वो बिलकुल भी प्रभावित नहीं होना चाहिए जितना ज्यादा आज आप शांत रहेंगे जितना ज्यादा अपने आपको परमात्मा की शरण में रखेंगे उतना नहीं ज्यादा आपको फुल सपोर्ट मिलेगा डिवाइन का और आपको आगे बढ़ने में आपकी साहता होगी आपका दिन शुभो आईए जानते हैं मूलांक 3 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 8 जून 2013 के लिए और मूलांक 3 के लिए हमसे कहा जा क्या रहा है कुल स्क का ओड्र है है आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन जो भी कोई कॉई आपकी साहता करने के लिए तो आज का दिन जो जो भी कोई person आपकी life में आ रहे हैं, जो भी कोई opportunities आपकी life में आ रहे हैं, ये किसी प्रकार का hurdle भी आ रहा है, तो आज के दिन आपको क्या करना है, acceptance के भाव में रहना है, शान्त रहना है, विश्वास करना है परमात्मा की बनाई हुए नियम को, परमात्मा ने जो आपके ल हो, आई जानते हैं, मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, आज 8 जून 2023 के लिए और मूलांक चार के लिए हमको कहा जा रहा है, इंटेंसिटी का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है, आज के दिन की आपकी energy बहुत powerful है, आज के दिन आप बहुत इशाली उर्जा महसूस करेंगे, और आपके काम आप इस तरह जल्दी जल्दी आपके कारियों को आप पूरा करेंगे, जो कई दिन से अठके हुए थे, आप देखेंगे कि जिसे आज एकदम speed पकड़ ली है, लोग आगे बढ़के आपको फोन कर रहेंगे, आपको आगे कफट आप निप्टा लें, आज की उर्जाओं का सद्यों प्योग करें, और व्यर्थ की बातों में उलजने से आज आप बचें, आपका दिन शुभ हो, आईए जानते हैं मूलांक 5 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइद कर रहे हैं, आज 8 जून 2023 के लिए और मूलांक पांच के लिए हमको कहा जा रहा है, आईसोलेशन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन किसी प्रकार की का दुख का जो समाचार है, वो आपको प्राप्त हो सकता है, थोड़ा सा आप जो है emotional महसूस करेंगे, किसी प्रकार की जो है कलह की इस्तिती बन सकती है, आपको अपने आपको थोड़ा संभालने किया जावा शकता है, कुल मिला के आज के दिन जितना जादा आप positive attitude में रहेंगे, उतना ही आपके लिए अच्छा रहने वाला है, आज के दिन की उरजाओं का सदूपयोग करें, और साथ ही साथ हर किसी व्यक्ती पर भरोसा करने स आप बचें, कुल मिला के जो आज अगर आप किसी प्रकार से भावुक भी होंगे, तो परमात्मा देख रहा है, परमात्मा आपकी साहिता अवश्य करेंगे, आपका दिन शुभो आए जानते हैं मूलांक 6 के लिए कैसा गुजरने वाला है, हमारा आज का दिन हमें परमात्मा क्या गाइड कर रहे हैं, आज मूलांक 6 के लिए और हमसे कहा जा रहा है, राइटनिस का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज का दिन आपका बहुत अच्छा गुजरने वाल आज आपकी मेहनत का सुखद परिनाम आपको प्राप्त होगा शुरुआत में थोड़ी टेंशन वह सकती है लेकिन अंत भला तो सब भला आज के दिन आप अटका हुआ अगर धन है कोई कार अगर आपका अटका हुआ था तो वो सब आज आपके बनने लगेंगे फाइनेंशली अगर मैं बात करूँ आपके इनमान सम्मान की बात करूँ तो आज आपको वो मिलने वाला है जिसकी तलाश आप काफी समय से कर रहे थे आपका दिन शुभो आए जानते हैं मूलांक साथ के लिए हमें परमातमा आज क्या गाइड कर रहे हैं 8 जून 2023 के लिए और मूलांक साथ के लिए हमको कहा जा रहा है तो वर्डन का कार्ड है आपका लखी नमबर है नमबर 6 और आपको कहा जा रहा है कि अत्यदिक कारे के बोज को लेने से बचें लोगों को ना कहने की आदट डालें जो पेंडिंग काम है पहले आप उसे पूरा कर लें तब जाके किसी भी नए कारे को आपको हाथ में लेना है जितना जादा जल्दबाजी करेंगे हडबड़ी करेंगे बहुत सारी चीज़ों को एक साथ करने की कोशिश करेंगे मल्टि टास्किंग बनने की कोशिश करेंगे एक काम भी पूरा नहीं हो पाएगा तो जो कारे पेंडिंग है पुराने काम है पहले उन्हें पूर्ण कर किसी भी नए कारे को हाथ में ना ले, लोगों को ना कहने की आदट डाले, ऐसा नहीं करेंगे, आपका अपना नुकसान है, थोड़ा समझदारी से आज आप चले, आपका दिन शुभो आए जानते हैं मूलांक आठ के लिए, हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, आज जून दो हजार तेस के लिए, और मूलांक आठ के लिए हमको कहा जा रहा है, मिच्चॉरिटी का कार्ड है, आज कि दिन आपको समझदारी से कुछ निर्ने लेने हैं, अगर किसी प्र तरफ उम्मीद सेक आशा की किरंट से देखेंगे और आपको लोगों को हेल्प करना ही है, मैच्चॉर थोड़ा सा बनिये, आज आप यह नहीं कि आप बच्चों की तरह उनसे पुरानी बातों पर लड़ने लगें, पास्ट इस पास्ट, आपको आज एक नई चीज़ों की अच्छा है और आपके अपना जो अनुभाव हैं जिन्दगी के वो आज आज आपके काम आने वाले हैं लोगों को सपोर्ट करने के लिए आपका दिन शुभो आए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज जून 2030 के लिए और मूलांक 9 के लिए हमको कहा जा रहा है रिपीट हूआ है कहीं न कहीं कार में बहुत जादा पन्डिंग हो सकती है चीज़े। आप जिसकार को कर रहे हूangen कार में रुखावपस आ सकती है। लेकिन परमातमा आपसे कह रहे है कि किसी प्रकार की चिन्ता करने की मेंचल प्रेशर आज रह सकता है लोगों को ना कहने की आतर डालें पेंडिंग काम को आज आप पूरा करें और विशेश तोर पर मांसिक रूप से थोड़ी सी तनाव बना रह सकता है तो ऐसे में जो है आप जितना हो सके उतना अपने आपको शांत रखने की कोशिश करें और कोई विक्वेरी है तो यहां दिये नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं मिलूंगी आप से हमारे अगले एपिसोड में तब तक के लिए आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम